ना चिकिन ना ही गोष्च फिर विजाय का चिकन जिसे बहुत ही मज़ेदार सोया गिर इंग कीमा की रेसिपी, इस मज़ेदार असान अज़ायद बढ़ां लिए strategically को बनाएं अपने हाते चाहदु का occup चलाएं और गरवालों से तारीफ हे सुनते जाएं चले जी मज़िदार सा कीमा बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले एक जग में शामल कर देंगे आदी कर्थ हरा दनिया की अब इसमें फोधिना शामल कर देंगे वन फोर कप फालक शामल कर देंगे जिसके हमने पांस च्छे पते लिये थे बड़ी लाइची लीती जिसके बीचे में नेस दानच Tiffany करेब देने के रहे एकषिछ दान के सब्सक्राइट्ब कालियम इस्जिशी चाहें दनीयाशी में चिट रहे छेटी टी चोटी लाइची चाहें हमें सब्सक्राइचे में DEU जो है ना वो हराई रहे काला ना पड़े इससे वजह से इसमें बरफ एट करें और इसमें पानी ज्यादा यह बल्कुल भी एट नहीं करना आप चाहें तो इसमें दो बड़े चाउच पानी के एट कर सकते हैं इसको अच्छ तरी किसम ब्लेंड कर देंगे बहुत ही मज़ेद पर हमने किसा साबल सोया बीन अब इसको पानी को अचली कराम करेंगे तो सबसे पहले पानी को और आप आने को अचिछ आपनी की नियाकी से प्जाह ऑं उसमें पानी को जीसे बाल कर लिया तो अच्छा लगे तो लाइक जर्ब कर दीजीगा और साथ ही कर दीजी कुकिंग उत्रफियर्ड को सब्सक्राइब तो इसको तरीके से ने बॉल कर दिया तो हम चनी की मज़े से चान लेंगे ताकि इसका जो भी एक्सस वाटर वो निकल जा इस तरीके सम इसको चान लिया था इसको रखेंगे साइट पर तो यहां पर हमने एक कप दही ली थी जिसको अची तरीके से में फेंट लिया तो इसमें कश्मी लाल में शामिल कर देंगे धनिया का पावडर शामिल कर देंगे और इसमें जीरा बुनावा शामिल कर दिया अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर द कर देंगे हाफ कप और तो इस सबसी में जो है ना ओल जादा पड़ता है तो यह फुल वेजिटेरिन रिसीप है और इसमें प्यास एड़ कर दें तो यहां पर हमने मीडियम साइस के प्यास दिया तो इसको में फान चॉप कर लिया था इस तरीके से अब इसको मीडियम फ्लेम शामल करेंगे मिक्स करें been are a new pakinc out it was fala झाला झाले को तो जितना आप सबोण को भूह ने मसाल जाहा गाँ ने में बूरा किमारेडी हो जाएगा इसए मैं करिया कर में तरे मेडि ही शामिल पाउर्डर चोठा चामच तर देंगे इस तरीके से कि अब इसको चार से पांच मिनिट के लिए पूनेंगे की में को दही के साथ इसको इतना पकाया होग्य़ को से इसमें पांच मिनटेंट के लिए उमें पांच मिन जरी हो लग youryl va signed के मदाबक एड़ कीजिएगा इसको तरी किसे मिस कर लेंगे अब इसे घरम पानी एड़ कर देंगे हाफ कप जितने आप ग्रेवी स्मेड करना जाया तो आप इसमें पानी एड़ कीजिएगा अब इसे मिटेיד ने शामल कर देंगे छोप किया हुआ अच्छी तरी किसे इसको मिक्स कर लेंगे आप इसकी आँच हम बंद कर देंगे दा इंगे साइट पर दूसरे पिन मेट कर देंगे दो बड़े चमच मखन के और देशी की शामल कर देंगे एक बड़ा चमच तो इसका हम तड़का बनाने जा रहे हैं इससे फ्लेवर बहुत ही जबर्दस आएगा इसको अच्छी तरी किसम मिल्ट होने देंगे अब इसे हम सुख्य को मेथी शामल कर देंगे हाथों की मदल से क्रश कर लेंगे तो एक बड़ा चमच हमने मेथी का एट कर देना इसमें इसको अच्छी तरी किसम पकाएंगे एक मिनट के लिए इस तड़की को एट कर देंगे कीमे के ओपर इससे फिलेवर बहुत ही कर दी थी हैरी मेच रहे थनिया की तो यह मज़िदार सा हमारा कीमा केसा लगा कर मेंट में ज़रू बताइगा जब कुछ पढ़ने का दिल ना करे तो यह मज़िदार सी रिपिजो ट्राइक किजिए जानी कि आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर बुना मसाला की रिसिपी जो अ बना लेंगे तो यहां पर हमने दस बारा काजु बॉयल कर लिया था तो मेडियम साइस की टेमाटर एड़ करके इसकी प्यूरी बना ले सकते हैं इसको में रखेंगे साइट पर तो यहां पर हमने कसूरी मेथी को थोड़ सा रोस्ट कर लिया था हाँ जी तो कसूरी मेथी एड़ करने से ग्रेवी का फ्लेवर हो जायदा है डबल अब इसको में रखेंगे साइट पर तो यहां एक पेन में हम शामल कर देंगे दो से तीन चमच ओयल के आप चाहें तो इसमे मज़ेदार पनीर बुना मसाला बनाना चाहते हैं तो वीडियो को एंट तक जोर देखिए कोई भी पार्ट में समत करीगा लेसन शामल कर देंगे चुप क्यों एक बड़ा चमच मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से अधरा करपेस शामल कर देंगे एक बड़ा चमच उनको की में अक्ति टरीकी से पकाएंगे मीडियम हाइफ लेंपर ताकि सारे मसाला ची तरीकी से पक जांगे अब एक प्रीग कर देंगे छिट फोड़ा सा गरम पानी एट कर देंगे जिदन रुकाइट ूतना पानी हो द की जङे इसको चुह करेंगे दोस्तीन मिनिली मीनिन उत पंच मिनट के लिए पकाएंगे तो यह देखें अच्छी तरीके से ग्रेवी को हमने भून लिया था ऊइल सेपरेट हो चुका है इसकी लो हिट कर लेंगे और इसमें दही ड़ी कर देंगे जिस दही को अच्छी तरीके से में फैंट लिया था और इतना पकाना है जब तक कसाओ नहीं किया था और मिश्ट को पकाँ दू मिन्स के लिए इन हमारी हं व्यद के हैसे ऊबह草 दूसरे रहा है और व्य जाहित, मैं धूसरे नहीं हम ना मिश समूआफ और यृट यृटस है घुरस चाहर है, एक मिनट के लिए तक तो यह करणची वेजी से हमारी बन गई है तो इसारी वेजी से एड कर देंगे ग्रेवी में अच्छी तरीके इन सब को मिक्स करना है अब यहां पर हमने ली ती डंडे ने यानि क्या हमने हरा दनी की डंडे ने ली जिसको ने चोप कर लिया तर आप चा है तो कम यह जदा पनीर को ले सकते ही हमेट पनीर है इसके लिंक में डिस्क्रिप्रियों लोक्स में दे दूंगे जोड़ी चाहिए कर देंगे रॉस्टेर लेमन जूस एड़ी एक सो दो चमच और इसमें तोड़ी सब्सक्राइब कर देंगे अगर वीडियो अच्छा लग कर देंगे हरा देने चौप किया हुआ तो इसको मसर्फ करेंगे तवे पर तो तवे की फिल्म हमने कर दिये मेडियम उपर से गानिश कर देंगे इस तरीके से रखते जाएंगे काज्यों को तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रू पतेगा तो मज़िदार सा पनी बुन पर चाल के साथ खाएं मगए एक बार ज़रूर बनाएं सर्दियों की खास जाकेदार रेसिपी जिसे बनाएं बगे सर्दियां अदूरी लगती हैं तो चलेंगी मज़ेदार सी रेस्पी बनाने स्टार्ट करते हैं तो यहां पर हमने लेती 500 ग्राम मेती जिसको इस तरीके स हमने इसकी पत्यालः करें उसको दो लेंगे सथ़ करके साथ यहां से साथ आप उसको रकेंस अपर एक पीर में 5K यहां प्यास सामल उसको आया है दो PM 27 के लैसे मिनिसे करेंगे 20 से यहां सामल आदच करेंगे नहीं services को एक यहां इंड हम लिसे तो चाहरत नहीं चाहरत लें जिसको अमने रफली चॉपका लिया था इस तरीके से इसको पकाएंगे 2-3 मिनट के लिए जब अच्छी तरीके से टिमाटर सॉफ्ट हो जाए अच्छी तरीके से इस्टर करने के बास के हम फिलें बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रखतेंगे तो यहां पर करें पाल गएंदक अच्छी तरीके से सॉफ्ट होने लिगे हम इंट एक से दो मिनट चारची के बास करेंगे मॉर्टर एक कप अब इसको ची करेंगे और चारच चारच बांच मििनट के लिए स्वर चांट परी दाल चांट पक आमल करेंगे जी रहा एक चोटा चमच और इसमें बड़ी लाच शामिल कर देंगे तेज़ पता शामिल कर देंगे एक अदद अब इसे हम लेसन शामिल कर देंगे चुप क्या हुआ एक छोटा चमच इसको स्टर करेंगे अच्छी तरीके से मिस करने के बाद में बेस्ट एट कर देंगे जो अच्छी तरीके से हमने आढ़िए थाब इसका करने मित्तेर इसके समें के मिक्स करने के अच्छा नियुक्स मिक्स हो जाए मसाले में अच्छी तरीके से पकाने के बार से हम क्रीम एट कर देंगे तो यहां पर हम एक कप क्रीम का इस्तामाल करें अच्छी तरीके से इसको मिक्स करेंगे और पकाएंगे तीन से पांच मिनट के लिए मीडियम फ्लैम पर इसको इतना भूनेंगे जब तक तो इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला एट कर देंगे और इसको मिस्क करेंगे तो यह मज़दार से हमारी मेथी मटरमलाई रेसिपी रेडी होने वाली है थोड़ा सा पान एट कर देंगे हाफ कप जितनी के आप इसमें ग्रेवी रखना जाए उसी सबसे पान एट कीजिएगा अच्छी तरीके से पकाने के बाद इसको कवर लगा कर पकाएंगे दो से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर चार मिनट के बाद यह देखें अल सेपरेट हो चुका है अब यह रेडी हो गया सफ करने के लिए तो इसको हम गर्मा गरम सफ करने जा रहे हैं तो यहां पर हम भी बनाने जा रही थी पराठा तो आप इसको सफ कर सकते हैं गर्मा गरम रोटी नान चपादिया फिर चावल के साथ यह सब के साथ बहुत ही जबदस रेसीवी लगेगी तो यह बहुत मज़ेदार मेती मटर मलई आपको कैसी लगी कमेंट में जरू बताइएगा आइ होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरू कर दीजिए का चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरू कर दीजिए और कर दीजिए चोटा सा प्यारा सा कॉमेंट तो चले चीए हमारा पराटा भी बनके रेडि हो चका है तो इसको हम सब करते हैं गर्मा गर्म तो आप इस मज़ेदार सी रिस्पी को रिजरू ट्राइग कीजिए यह बहुत ही आमेजिंग बनके रेडि होती ह इसका फ्लेवर बहुत ही जबर दसते हैं सर्दियों की खास जाकेदार रेसीपी जिससे बनाएं बगए सर्दियां अदूरी लगती है तो अब जब खाने में खास जाकार चाहिए तो बनाएं फिर यह मज़ेदार सी सब्जी अब घरवाले सब्जी शो को मज़े लेकर कर देंगे लेसं शामल कर देंगे यहां पर हमने अद्दक शामल कर देना एक चिसको मने टुकड़ों में कर दिया था हरी में शामल कर देंगे जाके के मुताविक हरा दनी शामल कर देंगे अगर इस स्टेच पर वीडियो अच्छा लगी तो लाक जो कर दीजी का चनल पी न तो जितनी कॉस्तिकिसे मिस्करणे के बास में 20-30 गया है तो यहाँ पर हमें तो अंड्य निये घापने 20 इवाइल चाहे। लाव तो यहां पर हम ने घंडी कर देना है इसे हमारी जो टिक्री बनेगे नेगी अगर आपको व्रत्न ऑंडी प्रह सकते के रहे इस त्रीके से ब्हुत अच्छी होती होती इस तरीक चाहिए कश्कुछ तर dal किन द copyright कर लेंगे ताकि सारे गत्व हो जये ये बहुत आसाम से रेशीपी लेकिन बहुत रहें बहुत था पर बहुत इ hpश बनती है तो आप फीरो एंट देदे हैं इस तरह यह सारी हम बना के चाहे लिया रएम उाँपर के लिया है अब रखेंस को साइड़ पर यहां ठोपना पर कर देंके हां muffled डासे तॉपर में एक में शाहि enorm में लेड़ते हैं आजल के लिए हinhas, यहां पर iaंग दढ़से जैक्य के मताबए तो अपनी जैक्य की का हरेमिज को एड़ कीज़िए अगर आप पसंद देंगे रही होज़ाइब ऊर्ड़ तो स्कुप कर दें चुपर में इसके बास के अब पियरी बनाने के लिए लिए फिर सो लिखंगे में स्थमाल करेंगे के यूखitel उइल कर देया है ऑछिए कई को टरीकिस गरम होने से देंगे फिर घ्रिकाश में एड़ ओटाउन यहरा है conservation हम फ्राइब ना होने लगाँ अब इसके उसली के अंदरसे स्था रिखे निकालते रखती जा रहें तो ये हमाई टिके débकिया बनेके था हम उसको खाए ना के लिए कले मुण शामल करेंके मुण कूकिंग ऑयल मुण attractive किया था एक अप तुसको तरी की सामसाथे कर लेंगे जब तक अच्छ तरी कि श्रिक इसफ ईक शाज कर देंगे जब फिल आप और होने लेगे तो यह देख की प्यास तरी कि से इस अच्छ सरे कि से गोल्ड़न ब्राउन हो चूकी है ह weakened तो आप मिर्ची को कम यह डदा चट सकति जोड़ा सब फानी है ठीज़ हो तक है ली शरी अ मिक्रेश क 만들어 देंगे झोने प्रैलिब दियार कर day वीचिमा्यद के साहथ है अब इसको दो सिति मिनट के लिए पका एंगे जब तक तो रीक Сп Today ट्राइड ना होने लगए टीमार्टर वगेरा देखें इस तरीके से ट्राइब हो चुके इंटीमार्टर उसमें पानी शामल करदेंगे दोसे तीन चेमार जिसको चुछ टीमार्टर चुछ कर लेंगे और इसको कवर लगा कर पकाएंगे दोसे तीन मिनट के लिए जबत QUE अब इसमें पानी शामिल कर देंगे तकरीबन 1 four cup जिदन रिकारओ तो पानी एट कीजिए गा तो इसको ज़िकी समिस कर लेंगे और इसमें शामिल कर देंगे कसूरी में ती जो कि हमने लिए सुखी कसूरी में ती एक बड़ा चमर जिसको हम हाथों के मता स्कुर आश्य कर ले तो लाइक जोग कर दीजिए चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिए एक च्छोटा सा प्यारा सा कॉमेंट तो आप हमारे वीडियो कौन से शेयर कौन से मुख से लिकने कमेंट में ज़रू बताईगा तो अंडी को एक करने के वास कोश्टर की सीमिस कर लेंगे और इस चोटा चमबस में शामुल कर दे सरकी काच देगे से इसको मिक्स करने के वास सारी टिक्या एट कर देंगे जो कि हमने फ्राय करके रखी थी तो यह हमारे बहुत ही मज़ेदार सी सबजी रेडी होने वाली है तो सारी टिक्यां को एट करने के वास ओपर से थोड़ा सा में डिप हो जाए इसको हम कवर लगा का थोड़ा सा दीन पर लखेंगे ताकि और सेप्रेट हो जाए तो यह देखिए अच्छी तरीकी से हमारा यह मज़ेदार सा सालन कहें ग्रेवी कहें यहां फिर यह सबजी कहें रेडियो चिके सब कहने कि इसके ओपर थोड़ा साम तर करें किगा मुझे और मेरी फेमिली कौमेशे की तरह दो में यह दो कीजिए का फिर में तेक नहीं और बहुत असान सी रेस्पी के साथ टेक क्या बबाई अलाफेस